दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम aaj ki baat के साथ मैं urmilesh. उत्तर प्रदेश के चुनाव की घोषणा भले न हुई हो, लेकिन चुनाव की रंगत शुरू हो गई है। उनमें रंग आना बिल्कुल साफ-साफ दिखने लगा है। दिलचस्प हो गया है पूरा का पूरा मुकाबला। अभी तक ये लग रहा था कि शायद ये लड़ाई इस बार भी 2017 की तरह एक तरफा न हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं है। एक तरफा तो हरगिज नहीं है। और इस बार सच पूछिए तो भारतीय जनता पार्टी जो सरकार चला रही है पिछले पांच साल से, वो थोड़ी परेशान सी है। और ये जो परेशानी उसकी है पिछले डेढ़ दो सप्ताहों से ज्यादा बढ़ गई है। अब देश के प्रधानमंत्री को अगर प्रशासनिक कार्यक्रम में जो गवर्नमेंट का प्रोग्राम है उसमें राजनीतिक एजेंडा अख्तियार करना पड़े और ये कहना पड़े लोगों को संबोधित करते हुए कि लाल टोपी से अलर्ट, लाल टोपी खतरे की घंटी है, ये बातें अगर भारत के प्रधानमंत्री को प्रशासन द्वारा आयोजित कार्यक्रम में एक गवर्नमेंट के प्रोग्राम में कहना पड़ जाए तो आप समझ लीजिए। और प्रधानमंत्री जी लगातार भाषा भले अलग हो लेकिन इस तरह की बातें कहने लगे हैं। और दोस्तों ये महज संयोग नहीं है कि देश के अति शक्तिशाली प्रधानमंत्री की एक महीने में, एक महीने में अगर देखा जाए तो ये सातवां दौरा था जो उन्होंने गोरखपुर में कल संपन्न किया। और गोरखपुर के दौरे में क्या था? गोरखपुर के दौरे में चुनाव रैली नहीं थी। गोरखपुर के दौरे में शामिल था कि भारत के प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की उपस्थिति में उर्वरक कारखाने का लोकार्पण करेंगे, एम्स का लोकार्पण करेंगे और भी कई हजार कई सौ करोड़ की योजनाओं का उद्घाटन, लोकार्पण वगैरह वगैरह करेंगे। अब सारा कुछ जो हो रहा है चुनाव से ऐन पहले, आप बदायूं में जाते हैं मुख्यमंत्री तो वहां कई सौ करोड़ की योजनाएं चली जाती हैं, शाहजहांपुर जाते हैं तो वहां कई सौ हजार करोड़ की योजनाएं चली जाती हैं। अब न जाने ये पांच साल से योजनाएं किस थैली में पड़ी थी, किस अलमीरा में पड़ी थी कि अब तक ये योजनाएं कहीं सामने नहीं आ रही थी, जमीन पर नहीं आ रही थी, मुंह से भी नहीं निकल रही थी। अचानक चुनाव से कुछ ही महीने पहले ये थैले से या अलमारी से या बैग से निकलकर अचानक जनता के बीच में जाने लगी हैं। तो ये बड़ा दिलचस्प है कि प्रधानमंत्री जी और मुख्यमंत्री जी, पूरी सरकार, पूरी पार्टी, अब सुना है कि राजनाथ सिंह जी जो देश के रक्षा मंत्री हैं, गृह मंत्री जी अमित शाह जी, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी, इन सबको चुनाव के मैनेजमेंट में उत्तर प्रदेश में लगाया जा रहा है। और यही नहीं, इनको बूथ मैनेजमेंट में इनको जवाबदेही ज़िम्मेदारी तय की जा रही है। तो बड़ा दिलचस्प है कि जहाँ छोटे कार्यकर्ता, साधारण कार्यकर्ता, आम कार्यकर्ता, जो भी आप कह लीजिए, प्रचारक आरएसएस के, भारतीय जनता पार्टी के मझोले स्तर के नेता जो ठीक ठाक काम करने वाले हैं, ट्रेनिंग जिनके पास है, दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के नेताओं के मुकाबले जो आमतौर पे माना जाता है कि लेफ्ट के पास और राइट विंग जो पार्टी आरएसएस बीजेपी है, इनके पास ट्रेंड जो है एक कार्यकर्ता है, उनके पास काडर है। लेकिन शायद अपने कार्यकर्ताओं पर भी उन लोगों को भरोसा नहीं हो रहा है और बड़े नेताओं को मैदान में उतारा जा रहा है। ऐसे उत्तर प्रदेश में कल दो दो रैलियाँ, एक तरफ़ प्रधानमंत्री जी की प्रशासन के काम से जो कार्यक्रम आयोजित था उसमें भी राजनीतिक रैली हो गई और सुना है कि फिर से जैसे सुल्तानपुर के मामले में हुआ था जब वो हाईवे का एक्सप्रेसवे का उद्घाटन करने गए थे, उस वक्त जो सरकारी बसों का भारी पैमाने पर प्रयोग किया गया, उसी तरह से कल उनकी गोरखपुर की रैली के लिए भी कई सौ सरकारी बसें लगाई गईं और इससे आम यात्री जो सरकारी बसों पर यात्रा करते हैं उत्तर प्रदेश राज्य के परिवहन के, वो बेहाल हो गए। लेकिन रैली का जो मूड था, रैली में जो लोगों का मिजाज था, वो बड़ा सुस्त सा था, कोई कोई उत्साह नहीं था। जो देखने वाले लोग हैं, जो पार्टिसिपेंट हैं, वो ये बात बता रहे हैं। और अखबारों में भी जो रिपोर्ट आई है, टेलीविजन पर भी जो दिखाई पड़ा, वो न तो उस तरह की गैदरिंग है, न उस तरह का उमंग उत्साह है जो पहले प्रधानमंत्री की रैलियों में दिखाई पड़ता था। चाहे वो कन्याकुमारी जाएँ, चाहे वो जम्मू जाएँ, चाहे वो दिल्ली रहें या उत्तर प्रदेश रहें या बिहार रहें, उस तरह का बिल्कुल नहीं था। लेकिन दिल्ली के ठीक बगल में मेरठ है। मेरठ में दो नौजवानों ने, नौजवान कह लीजिए या आप कह लीजिए कि युवा तुर्क नेताओं ने, तो इन दोनों ने एक शानदार रैली की। कोई नहीं जानता था कि इतनी जानदार रैली हो जाएगी। मेरठ में जयंत चौधरी और अखिलेश यादव दोनों मंच पर मौजूद थे और दोनों ने सपा आरएलडी की जो रैली है, उस रैली के ज़रिए एक तरह से अपने गठबंधन का डंका भी बजाया। और उन्होंने ये कहा कि अगर हमारी सत्ता आती है, बल्कि जयंत चौधरी ने तो दो हाथ आगे बढ़ गए, उन्होंने कहा कि जिस दिन अखिलेश यादव सत्ता के सिंहासन पर जाएँगे उसी दिन हम ऐलान करेंगे कि मेरठ में शहीद जो किसान हैं हमारे, जो किसान आंदोलन के दौरान शहीद हुए किसान, उनकी याद में शहीद स्मारक बनेगा, उसका ऐलान किया जाएगा, सरकारी स्तर पर ऐलान किया जाएगा। ये कहकर मैं समझता हूं कि अखिलेश और जयंत की टीम ने, जोड़ी ने ये साफ कर दिया कि इस चुनाव में वो किसानों को लेकर, किसान उनकी बुनियाद रहेंगे। किसान, नौजवान, ये दो ऐसे सेगमेंट्स हैं समाज के जो इस चुनाव में उनके लिए सबसे महत्वपूर्ण होंगे। और दोस्तों, नौजवान अपनी बेरोजगारी को लेकर बेहाल है। जिस तरह की बेरोजगारी है, आम पब्लिक जिस तरह महंगाई से बेहाल है, उसी तरह से किसान सरकार की जो नीतियां रही हैं पिछले एक साल से, यातना की, यंत्रणा की, उपेक्षा की, नजरअंदाज करने की, अनाप शनाप बोलने की, उनको और उनके शहीदों का अपमान करने की। भारत के कृषि मंत्री कहते हैं उन्हें तो मालूम नहीं है कि कौन मरा, उनके पास कोई लिस्ट ऐसी नहीं है। अब संसद में rahul gandhi ने तो लिस्ट दे दी और उन्होंने कहा सिर्फ पंजाब में 400 लोगों के बारे में जो आई लिस्ट, उस पर हमारी सरकार जो कांग्रेस की है उसने मुआवजा भी दिया है। उन्होंने ये कहा कि एक सौ बावन या एक सौ इक्यावन लोगों को बाकायदे हमने वहां पर उनकी सरकार ने, कांग्रेस लेड गवर्नमेंट पंजाब में जो है उसने नौकरियां दी हैं। और भारत के कृषि मंत्री को मालूम ही नहीं है कि कितने किसान मारे गए, अब मरे, शहीद हुए, जिन कारणों से भी हुए हों। तो मेरठ की जो रैली है उत्तर प्रदेश के मेरठ में, दोस्तों मैं समझता हूं कि पश्चिम उत्तर प्रदेश में एसपी आरएलडी के अलायंस को वह निश्चित रूप से एक महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण जो है ताकत दे रही है। एक ऐसी ताकत जिससे लगता है कि पश्चिम उत्तर प्रदेश में जिस तरह पहले 2017 के चुनाव में या ये इवन इसके पहले के चुनाव में 2012 के भी चुनाव में जब अखिलेश यादव काफी अच्छी स्थिति में आए थे, उस समय भी बीजेपी की परफॉर्मेंस ठीक थी, लेकिन 2017 में तो उसने रिकॉर्ड कायम कर लिया था बीजेपी ने। और बीजेपी ने वस्तुतः अगर देखा जाए तो 136 जो सीटें हैं पूरे पश्चिम उत्तर प्रदेश में, उन 136 सीटों में सिर्फ 27 सीटें जो थीं वो विपक्ष को मिली थी। से सारी सीटों पर भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों की जीत हुई थी। तो आ, ये 16 जिलों में 136 सीटें हैं। और इस तरह से अगर देखा जाए, जो जिस मेरठ की हम बात कर रहे हैं उस मेरठ में 7 सीटें हैं। सिर्फ एक सीट भाजपा हारी थी और एक और, और वो जो सीट हारी थी वो समाजवादी पार्टी के खाते में गई थी। तो दोस्तों इस तरह से अब लोगों का ये मानना है, और यहाँ तक कि भारतीय जनता पार्टी के जो समर्थक थे, शुभचिंतक थे हाल तक, यहाँ तक कि टेलीविजन चैनलों पर जो बीजेपी की दुंदुभी बजाते रहते हैं पत्रकार, जो बहुत सारे जो सो कॉल्ड कमेंटेटर, एंकर्स, ये भी अब तभी जुबान से मानने लगे हैं कि उत्तर प्रदेश के इस हलके में भारतीय जनता पार्टी की हवा बिगड़ गई है। और भारतीय जनता पार्टी जिस अपने महत्वपूर्ण एजेंडे पर निर्भर करती है हर चुनाव में, वो एजेंडा फिसल गया है उनके हाथ से। और दोस्तों, वो कौन सा एजेंडा है? वो एजेंडा है विभाजन का, नफरत का। वो हिंदू और मुसलमान में एक कम्युनल डिवाइड जिस तरह से मुजफ्फरनगर दंगे के बाद क्रिएट हुआ था, उसको बढ़ाने में लगातार लगी रही है भारतीय जनता पार्टी। और यही कारण है कि 2017 के चुनाव में जिस तरह की नारेबाजी की गई बीजेपी की तरफ से, आरएसएस की तरफ से जिस तरह से कैंपेन किया गया, उसका विभाजन के आधार पर उसने राजनीतिक दलबंदी कर वोटों को इकट्ठा किया और उससे उसको इतनी बढ़त मिल गई पश्चिम उत्तर प्रदेश में, और उत्तर प्रदेश के समूचे बहुमत में पश्चिम उत्तर प्रदेश से एक तरह से बड़ी लीड मिल गई। लेकिन इस बार सांप्रदायिक विभाजन, हिंदू मुसलमानों के बीच में नफरत का जो पूरा का पूरा भाजपाई एजेंडा है, वो लगता है कि नेतृत्व के हाथों से फिसल गया है। किसान आंदोलन ने सीमेंटिंग फोर्स का काम किया है, एक ऐसा पुख्ता, एक ऐसी पुख्ता एकता का आधार रख दिया है किसान आंदोलन ने कि अब बीजेपी के लिए बड़ी मुश्किल हो रही है। और जयंत चौधरी और अखिलेश यादव के साथ जो ये पीली, पीले, पीले झंडे वाली पार्टी है, सुहेल देव जो, जो के नाम पर जो पार्टी है, उसका, उसका जिस तरह से एक समर्थन इस पूरे गठबंधन को मिल रहा है, छोटे-छोटे और ऑर्गेनाइजेशंस हैं इस तरह के, उनका जिस तरह समर्थन मिल रहा है, उससे नफरत की राजनीति को काफी हद तक काबू पाया है इस, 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 इन शक्तियों ने। और कल की मेरठ रैली में अखिलेश यादव और जयंत चौधरी दोनों ने बार-बार यह कहा कि वो हर हालत में भारतीय जनता पार्टी की जो नफरत की रा-, राजनीति है, एक रंगी पार्टी उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को कहा। मैं अखिलेश यादव के मुंह से पहली बार यह शब्द सुना, उन्होंने कहा कि भाजपा एक रंगी पार्टी है। एक रंगी का मतलब इसके बड़े अर्थ हैं। इसका अर्थ केवल यही नहीं है कि झंडा एक रंग का है। आमतौर पे लोग भगवा झंडे से आइडेंटिफाई करते हैं आरएसएस और बीजेपी को। उनका यह कहना है कि यह सिर्फ एक धर्म, एक जात, एक बिरादरी, इसी तरह की बातें करती है, एक ही तरह की बात करती है, सिर्फ कारपोरेट का हित देखती है, किसान का नहीं, सिर्फ बड़े लोगों का हित देखती है, छोटे गरीब किसान, गरीब लोगों का नहीं।
तो उनका कहना था कि हम लाल, हरे, पीले, सफेद बहुरंगी गुलदस्ते की तरह हैं। वो अपने अलायंस को कह रहे हैं कि ये लाल, लाल यानी समाजवादी पार्टी लाल टोपी पहनती है, उनके लोग लाल टोपी पहनते हैं, हरा यानी आरएलडी, पीला यानी सुहेल देव पार्टी, और इसके अलावा सफेद, उनका कहना है कि किसान आंदोलन के लोग सफेद टोपी पहनते हैं। हम सबको मिलाकर चलेंगे और एक जनता के बीच में एक गुलदस्ता तैयार कर रहे हैं। ये गुलदस्ता एकता का है, ये गुलदस्ता हमारे बीच भाईचारे का है। तो अगर ये एजेंडा, मैं समझता हूं कि आरएलडी और समाजवादी पार्टी का चुनाव में कदम ताल ही केवल नहीं कर रहा है, बल्कि अब तेजी से आगे बढ़ रहा है, तो इसका मतलब कि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें बढ़ रही हैं। और यही कारण है कि देश के प्रधानमंत्री को भी बार-बार कहना पड़ रहा है कि लाल टोपी से अलर्ट, लाल टोपी से सतर्क, लाल टोपी से सावधान, इसका मतलब होता है। इसका मतलब ये होता है कि लाल टोपी यानी ये अलायंस जो सपा के नेतृत्व में सामने आया है, वो कहीं ना कहीं yogi महाराज की सरकार के लिए एक चिंता का सबब बना हुआ है। आरएसएस बीजेपी के तहखाने में भी, उनके अंदर भी ये ऑब्जर्वेशन सामने आ रहा है। तो ये एक नई बात है, क्योंकि अब तक समझा जा रहा था कि उत्तर प्रदेश का चुनाव कुल मिलाकर जो पहले के पोलराइजेशन की पॉलिटिक्स है उसके आधार पर ही लड़ा जाएगा और शायद जीता जाएगा, लेकिन अब कहना बड़ा मुश्किल है कि कौन जीतेगा कौन हारेगा। ये किसान आंदोलन की किसान आंदोलन की जो राजनीति है कहीं ना कहीं पश्चिम उत्तर प्रदेश की 136 सीटों को प्रभावित कर रही है। लेकिन दोस्तों, हमें यह नहीं बोलना चाहिए कि पूर्वांचल में किसान आंदोलन की राजनीति का प्रभाव उतना नहीं है और भारतीय जनता पार्टी अब भी ईस्टर्न यूपी में यानी पूर्वांचल में अभी भी एक बड़ी ताकत के रूप में मौजूद है। तो ये उत्तर प्रदेश का चुनाव मैं एक जर्नलिस्ट के तौर पे बिल्कुल नहीं कह सकता कि किसी के लिए भी बिल्कुल आसान चुनाव है, ये एक मुश्किल चुनाव है। लेकिन अब तक जो आसान चुनाव माना जा रहा था बीजेपी के लिए, वो असलियत नहीं रह गई है। टक्कर बहुत मजबूत है, कौन जीतेगा कौन हारेगा ये कुछ दिनों के बाद शायद तस्वीर ज्यादा साफ हो जाएगी। तब तक इंतजार कीजिए, लेकिन हम आपको बीच-बीच में उत्तर प्रदेश के चुनाव पर लगातार अपनी जानकारी जो भी मुझे मिलेगी, मैं ट्रेवल भी करूंगा, आपको मैं जरूर देता रहूंगा। तो इसी टिप्पणी के साथ आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।